Hi friends, welcome to GRS Technical. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ 16 दिसंबर 2020 का करंट अफेयर। तो चलिए बिना समय गंवाए बिना आज के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न है, 2023 के एफआईएच मेंस हॉकी विश्व कप की मेज़बानी भारत के किस राज्य के द्वारा की जाएगी? एफआईएच का यहाँ पे मतलब यह होता है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन। याद रखिएगा, एफआईएच का मतलब यह होता है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन। और यहाँ पे बात हो रहा है 2023 के FIH international hockey federation men's hockey विश्व कप की मेज़बानी भारत के किस राज्य के द्वारा की जाएगी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। याद रखिएगा। दूसरा प्रश्न है, ओला किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना स्थापित करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। आप लोगों को मैं बता दूं कि ओला तमिलनाडु राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना स्थापित करेगा। तीसरा प्रश्न है, आरबीआई किस शहर में स्वचालित बैंक प्रसंस्करण एबीपीसी स्थापित करेगा? मैं अपने प्रश्न को फिर से दोहराती हूँ, आरबीआई किस शहर में स्वचालित बैंक प्रसंस्करण एबीपीसी स्थापित करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जयपुर। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चौथा प्रश्न है, हाल ही में किस देश की सेना ने सेना अध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे को गार्ड ऑफ ऑनर सम्मान से सम्मानित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सऊदी अरेबिया। हाल ही में सऊदी अरेबिया देश ने की सेना ने सेना अध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे को गार्ड ऑफ ऑनर सम्मान से सम्मानित किया है। पांचवा प्रश्न है, डाबर इंडिया लिमिटेड ने किस बॉलीवुड स्टार को डाबर च्यवनप्राश का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अक्षय कुमार सबसे ज़्यादा फिटेस्ट एक्टर हैं बॉलीवुड में और इसी कारण से डाबर इंडिया लिमिटेड ने अक्षय कुमार को स्टार ऑफ डाबर च्यवनप्राश का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। छठा प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने शादी समारोह के लिए ऑनलाइन पंजीकरण अनिवार्य कर दिया है? तो गुजरात सरकार ने, गुजरात राज्य सरकार ने शादी समारोह के लिए ऑनलाइन पंजीकरण अनिवार्य कर दिया है। बिना पंजीकरण कराए हुए कोई भी शादी गुजरात में नहीं कर सकता है। सातवां प्रश्न है, हाल ही में विजय दिवस कब मनाया गया? हाल ही में विजय दिवस 16 दिसंबर को मनाया गया है, याद रखिएगा। आठवां प्रश्न है हमारा, विजन 2035 भारत के सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी किस संगठन द्वारा जारी किया गया है? एक श्वेत पत्र है। मैं अपने प्रश्न को फिर से दोहराती हूँ, विजन 2035 भारत की सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी किस संगठन द्वारा जारी किया गया एक श्वेत पत्र है, यानी कि वाइट पेपर है। तो ये मतलब हेल्थ से आता है, वाइट मतलब हेल्थ से किया रहता है, तो इसको नीति आयोग याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा नीति आयोग। ठीक है फ्रेंड्स, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।